फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ बहुत ही यम्मी और टेस्टी crispy cabbage पकौड़े की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बना के खाने का मन होगा। मैंने इसके अंदर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाला है जिससे कि हमारे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए मैं अब बताती हूँ कि मैंने कैसे बनाया है और इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। और फ्रेंड्स, ये सच में बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत क्रिस्पी बनते हैं, तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगे।
Hello friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ। तो चलिए आज ये रेसिपी स्टार्ट करती हूँ।
तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें चाहिए क्या-क्या, तो वो मैं बताती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्या-क्या चीज़ लिया हुआ है, तो मैं बताती हूँ आपको। तो यहाँ पे मैंने कैबेज लिया है, हाफ़ कैबेज लिया है, उसको बड़े वाले ग्रेटर से मैंने ग्रेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ मैंने ग्रेट करके जिंजर और चॉप करके चिली लिया है। उसके बाद यहाँ मैंने अजवाइन लिया है और ये मैंने हल्दी और जीरा। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे थोड़ा गरम मसाला, ये नमक स्वाद के अनुसार, और मैंने बेसन लिया है और मैंने ये सूजी लिया है, जो कि जिसकी वजह से और ये हमारा पकौड़े बहुत क्रिस्पी बनेंगे। और हींग लिया है मैंने। तो अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि हमें बाउल में अच्छे से मिलाते हुए बनेगा। तो यहाँ पे जितना भी इंग्रेडिएंट्स हमने लिए हैं वो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। और यहाँ मैंने वन चॉप करके ऑनियन लिया है। उसके बाद मैं सारे जितने इंग्रेडिएंट्स आपको बताए हैं वो सारे मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। और ऐड करने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है हाथों की हेल्प से, क्योंकि स्पून से इतने अच्छे से नहीं। यहाँ पे मैंने ये आ, काली मिर्च का पाउडर ऐड किया, ये मैंने डाला सूजी और यहाँ डाला थोड़ा बेसन। तो हमें हाफ हाफ लेना है इसको और हमें क्रिस्पी बनाना है, उसके लिए हमने यहाँ पे सूजी लिया है, तो उससे हमारे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको अच्छे से हाथों से हमें मिलाना है, बाइंडिंग अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पे हींग डाला है क्योंकि हमने बेसन और बेसन है और पकौड़े भी हैं, तो हींग तो बनता है, क्योंकि बिना हींग के तो फिर अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि ऑयली भी है, डाइजेशन के लिए हींग बहुत अच्छा होता है। तो अब ये हमारा जो बैटर है अच्छे से रेडी हो गया, बहुत गीला नहीं रखना है। और इसी तरह से हमें इसको अब फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ऑयल अच्छे से गर्म हो गया था। फिर मैंने इसके अंदर ये पकौड़े डाल रही हूँ मैं, और एक एक करके हमें पकौड़ों को डालना है और लो टू मीडियम फ्लेम रखना है, हाई नहीं रखना है, नहीं तो क्रिस्पी नहीं होंगे। तो इस तरह से हमें पूरे अपने पकौड़े को डाल देना है। डालने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसको फ्राई करना है। एक साइड से अच्छे से होने के बाद फिर हम दूसरे साइड में पलटेंगे, तुरंत नहीं पलटेंगे और नहीं तो टूटने का डर होगा, तो इसलिए इस बात का ध्यान देना है। तो जो भी न्यू लोग हैं या जो भी हैं और जो न्यू कुकिंग में न्यू आए हैं उनको बहुत अधिक पता नहीं होता है, तो इसलिए मैं पूरे अच्छे से बता रही हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे मैंने पलट लिया है, आप देख सकते हैं। तो एक साइड से होने के बाद मैंने दूसरी साइड पलट लिया है। इसी तरह हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे ब्राउन होने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पकौड़े अच्छे से एकदम क्रिस्पी हो गए हैं, कलर भी कितना अच्छा आया है, तो बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं। तो इस तरह से अब हम इसको एक नैपकिन पेपर, टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे ताकि जो भी ऑयल हो वो टिश्यू पेपर उस पर ऑब्जर्व हो जाए। तो यहाँ पे मैंने पकौड़े देख सकते हैं आप, मैंने निकाल लिया है, आपको दिखा दिया मैंने। और इसी तरह से जो दूसरा है वो भी मैं रेडी कर लूँगी। तो हमें दूसरी बार डाल के और सेम प्रोसेस से ही हमको इसको फ्राई करना है। और इसी तरह से तो आप देख सकते हैं, आप इसी तरह से अपने सारे पकौड़ों को तल लें और उसके बाद फिर आप खाएं इसको परोसें। तो और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको दो टिप्स देना चाहूँगी। एक ये है कि अगर आपके पकौड़े का बैटर रेडी हो गया है, फिर उसके अंदर हमें वन टेबल स्पून ऑयल गरम गरम डाल के उसको मिला लेना चाहिए, उससे क्रिस्पी बनता है। दूसरा यह है कि अगर आपने ऑयल के अंदर अगर आप थोड़ा साल्ट ऐड कर देते हैं गरम करते समय, तो भी आपके जो पकौड़े हैं वो बहुत अच्छे बनेंगे और ऑयल भी कम लेंगे, क्योंकि पकौड़ों में ऑयल अधिक लगता है। अगर साल्ट ऐड करते हैं तो हमारे पकौड़े ऑयल कम लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे दूसरा बंच भी रेडी हो गया है। मैं उसे भी निकाल लूँगी और मैं सर्व करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर दिया है। तो यहाँ पे आ, मैंने चाय के साथ और सॉस के साथ सर्व किया। आप ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं। और आप भी बनाइए, खाइए और हमें बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको ये पकौड़े कैसे लगे। अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि वो भी बना के खा सके और इस लॉकडाउन में। और और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि जब भी मैं रेसिपी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home, stay safe, bye bye all of you.